Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, मैं आपके सामने बहुत ही अच्छा सा साल से जो हम शॉल ओढ़ते हैं वुलन वाले जो ठंडियों में, तो उससे रिलेटेड मैं बहुत ही अच्छा सा टिप्स आपके लिए लेकर आई हूँ। अक्सर क्या होता है, जो हमारे घर की लेडीज़ वगैरह होती हैं वो अक्सर काम करते करते शॉल वगैरह नहीं ओढ़ पाती, क्योंकि उसमें वो इतना बड़ा होता है कि कि वो हम ओढ़ ही नहीं पाते। तो आज हम इसको एक यूनिक तरीके से पहनेंगे और इसको बनाने के लिए बहुत ही अच्छा सा मैं आपको टिप एंड ट्रिक दूँगी, ताकि आप इसको घर पर ईजिली आप बना सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि जो क्या होता है ना कि हमारी जो शॉल अक्सर बहुत लंबी होती है तो वो मतलब डिफ़िकल्ट करता है कोई भी काम करने में। तो इस तरीके की ये मेरे पास पुरानी शॉल पड़ी थी तो मैं इसका यूज नहीं करती थी, तो मैं सोचती कि इसको कैसे यूज किया जाए। तो इसके लिए मैंने सोचा क्यों ना कुछ ऐसा इसको एक प-, ये पहनने का यूनिक तरीका मैं बताऊं, ताकि, अ, बना के मैं इसको आपको पहन कर दिखाऊंगी कि ये कितना अच्छा और बहुत ही ईजी तरीके से ये हमारा बन जाता है। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं, सुई धागा हो आप वो भी ले सकते हैं, अगर वो नहीं तो आपके पास सुई धागा तो सभी के पास रहता है, सिलाई मशीन नहीं है तो आप सुई धागा का यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए आप देख सकते हैं मैंने शॉल को लंबे लंबे में फोल्ड कर लिया है, बराबर बराबर में। आप देख सकते हैं इसी के अकॉर्डिंग आपको करना है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। तो आप शॉल को क्या करिए, लंबे लंबे में अच्छे से इसको बराबर में इक्वल इक्वल में मतलब फोल्ड कर लीजिए। फिर उसके बाद आधा हिस्सा जो ऊपर और फिर उसके बाद जैसे चौ-, एक चौथाई होता नहीं, तो इसी तरीके से हमें इसका मतलब कि बना लेना है, फोल्ड कर लेना है। ये देखिए मैंने लंबे पहले इसको फोल्ड कर लिया और अब इसको आधे पे ही हमको काटना है, कट लगाना है कैंची के थ्रू। तो कैंची से आप इसको अच्छे से, और हाँ जब भी आप शॉल वगैरह लीजिएगा तो बॉर्डर वाला तो बिल्कुल भी मत लीजिएगा, तो अगर जो बिना बॉर्डर का होगा तो वो ज़्यादा अच्छे से। तो इससे मेरे ये जो शॉल है इसमें कोई बॉर्डर वगैरह नहीं है, ये बहुत ही सिंपल से इसमें से थोड़े छोटे-छोटे फूल वगैरह बने हुए हैं, जो कि कोई इससे कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए मैंने इसको चार फोल्ड में किया हुआ है लंबे लंबे में, तो आधा मुझे इसको काटना है और आधे पे इसको हमें छोड़ देना है। तो जब भी आप, मैं बता रही थी ना कि जब भी आप लीजिएगा शॉल तो इस तरीके से प्लेन रहना चाहिए, बॉर्डर वाला अगर आप लगाएंगे मतलब लेंगे तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा हमारा शॉल जो है, और अच्छा भी नहीं लगेगा वो पहनने में। तो इस तरीके से सर्दियों में आप शॉल का बहुत ही अच्छा सा पुराने से पुराने शॉल का यूज कर सकते हैं, जो कि हमें पहनने में अक्सर बहुत ही कठिनाई होती है, क्योंकि अक्सर काम करते करते हमारे जो कपड़े वगैरह होते हैं, शॉल वगैरह जो जिस तरीके से हम लोग पहनते हैं तो वो अक्सर क्या होता है वो भीग जाता है। तो इसी तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपके शॉल बिल्कुल भी नहीं भीगेंगे और दिखने में भी बहुत ही अच्छा सा लगेगा। वो कहते हैं ना इसे पोंचू नहीं होता है, तो उसी के जैसे ये हमारा शॉल लगेगा। तो ये देखिए मैंने अब इसको नीचे से अब इसको कट लगाना है, काट कर इसको आधे पर ही काट लेना है, पूरा नहीं काटना है, आधा ही काटना है और फिर आधे पर से इसको हमें छोड़ देना है।
तो इसी तरीके से आप कैंची के थ्रू काट लीजिएगा तो बहुत ही आसानी से बहुत ही बराबर में इसको काटिएगा, इधर उधर भागने ना पाए। तो इसलिए आप अगर आप नहीं कर पा रहे तो आप थोड़ा सा निशान वगैरह आप लगा कर भी काट सकते हैं इंची टेप के थ्रू, मतलब तो वो बराबर में कटेगा। अब देखिए हमारा कट चुका है। अब इसको हम थोड़ा साइड से कट करेंगे, छोटा सा कट लगाएंगे और थोड़ा सा मैं इस तरफ कट लगाऊंगी। वो कहते हैं जिसे एम नहीं बन जाता है हमारा, तो उसी तरीके से इसका हमें कट लगाना है। तो ये देखिए इसी तरीके से थोड़ा सा हमें थोड़ा फिनिशिंग से कट करना है एम, ताकि हमारा बन जाए। ये देखिए थोड़ा सा और इसको कट कर लेंगे तो ये हमारा एकदम अच्छे से हमारा ये एम बन जाएगा। तो अब हम क्या काम करते हैं, अब चलिए इसको हम सिलाई जी जहाँ से मैंने कट किया था तो वो जो दोनों साइड होते हैं वहाँ दोनों साइड हमें सुई धागा से इसको सिल लेना है। अगर आप आपके पास मशीन है तो सिलाई मशीन, तो आप उसके थ्रू भी आप इसको अच्छे से सिल सकते हैं। तो मशीन से क्या होगा फ्रेंड, वो जल्दी से हमारा सिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे मेरे पास सिलाई मशीन नहीं है तो इसलिए मैं सुई धागा का यूज़ सिंपल तरीके से इसमें कर रही हूँ। तो ये सुई धागा से अब मैं इसको पूरा सिलते हुए चल जाएगा। महीन महीन तुरपाई जैसे नहीं होता है उसी के तरह आपको इसको करना है। तो ये देखिए मेरा दोनों साइड मैंने इसको सिल लिया है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा हाथ से सिलने में, केवल दस मिनट लगा है, क्योंकि मशीन से क्या होता है कभी कभी ऊलन वाले कपड़े जो वो चलते नहीं है मशीन में, तो अगर आप हाथ से करेंगे तो हमारा जल्दी से हो जाएगा। बस आपको धागा जो मैचिंग का जो हमारा साल साल है इस कलर का आपको मैचिंग धागा लेना है। इस तरीके से आप इसको बराबर से तुरपाई दोनों तरफ से सिल लीजिए। अब चलिए मैं आपको दिखाती हूँ पहन कर इसको। तो ये देखिए पीछे की साइड मैंने जो आधा हिस्सा नहीं काटा था वो पीछे की साइड रखना, और जो आ, जो मैंने आधा हिस्सा काटा था तो ये देखिए आगे की साइड बहुत ही अच्छा सा हमारा लुक लग रहा है और बिल्कुल भी आपको ऐसा वैसा नहीं लग रहा है। तो इस तरीके से आपके पास कोई भी शॉल जो आप नहीं पहनना चाहते हैं, नहीं ओढ़ना चाहते, तो इस तरीके से आप कट के यूज करिए। I hope कि आपको मेरा ये टिप पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दीजिए।